Hello everyone, welcome back to your channel Treasure of Knowledge. So students, आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिस करेंगे english grammar के objectives की, जो कि क्लास नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, इसमें हमसे कहा जा रहा है he knows the boy blank space is wearing a blue shirt. Options हमारे सामने विच, हु, वेयर। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बता देना है। विच, हु, वेयर में से जो राइट आंसर है उसको आपको यहाँ पे फिल करना है। तो अब इसको पहले आप ठीक से रीड करिए, इसको पहचानिए। He knows the boy is wearing a blue shirt. तो यहाँ पर देखिए एक नाउन यूज हुआ है द बॉय, ठीक है। अब यहाँ पे विच, हु, वेयर में से जो राइट आंसर होगा वो होगा हमारा हु। जी हाँ, हु इसका करेक्ट आंसर होगा। समझ लीजिए क्यों होगा। ही नोज द बॉय, वह लड़के को जानता है, who is wearing a blue shirt, जो कि ब्लू शर्ट पहने हुआ है। तो ये जो हु है, इस हु का मतलब यहाँ पर निकल रहा है जो, जो कि यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन है। क्या है? Relative pronoun. तो हु यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन का वर्क कर रहा है, इसलिए यहाँ पे हु का यूज़ करेंगे। विच का यूज़ नॉन लिविंग थिंग के लिए करते हैं हम, और वेयर का यूज़ प्लेस के लिए यूज़ किया जाता है। राइट आंसर होगा इसका who. He knows the boy who is wearing a blue shirt, वह लड़के को जानता है जो ब्लू शर्ट पहने हुआ है। तो राइट आंसर हमारा हु होगा। आई होप आपको ये क्लियर होगा। ओके, चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि हमारा सेकंड नंबर का है। His brother is blank space R J in a local radio channel. Option हमारे सामने आर्टिकल है ए एन द. देखो बच्चों, ए एन द में से बिल्कुल आपके एग्जाम में ज़रूर क्वेश्चन पूछे जाते हैं, चाहे आप नाइन्थ क्लास में हो, टेंथ में हो, इलेवंथ में हो या ट्वेल्थ में हो, किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स हो नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक, तो आप सभी को पता होगा कि आर्टिकल ज़रूर आपके एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आपको ये देखना है कि आर जे के पहले जो करेक्ट आंसर है ए एन द में से क्या होगा। अब इस आर जे का आप पहले साउंड को चेक कर लीजिए। तो अब आप कुछ इस तरह से इसको लिखेंगे आर जे। तो हमें बाद वाले से कोई मतलब नहीं है, यहाँ पे आर में रात से भी कोई मतलब नहीं है। स्टार्टिंग का लेटर देखिए आ, मतलब ये जो है हमें साउंड दे रहा है, वाउल साउंड दे रहा है। किसका साउंड दे रहा है? वाउल साउंड दे रहा है, क्योंकि आर जे आ, तो आ का जो साउंड आ रहा है वो वाउल साउंड आ रहा है, इसलिए इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा एन। ठीक है, तो राइट आंसर हमें यहाँ पे एन लगा देना है। His brother is an R J in a local radio channel. तो याद रखिएगा वाउल साउंड के बिफोर हम आर्टिकल एन का यूज़ करते हैं और कंसोनेंट साउंड के बिफोर आर्टिकल हम किसका यूज़ करते हैं? ए का यूज़ करते हैं। यहाँ पर लेटर से मतलब नहीं होता है, साउंड से मतलब होता है। तो आर्टिकल में साउंड इंपॉर्टेंट होता है, तो आपको साउंड देखना है, ना कि ये देखना है कि letter first letter capital, first letter आपका वाउल है या कंसोनेंट है, इस पे ऊपर आप फोकस नहीं कीजिएगा, आप साउंड के ऊपर फोकस कीजिएगा, तो आपका आंसर हंड्रेड परसेंट करेक्ट होगा। फिलहाल सेकंड क्वेश्चन का राइट आंसर एन है। अब आ जाते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि हमारा थर्ड नंबर का।
There is not water in the pool, some, any, many. तो देखिए ये जो सेंटेंस है ये नेगेटिव है क्योंकि यहाँ पे नॉट का यूज़ किया जा रहा है। There is not water in the pool. Many का यूज़ तो बिल्कुल नहीं होगा, ऑप्शन को आप कट कर दीजिए बिकॉज मैनी का यूज़ हम करते हैं प्लूरल काउंटेबल नाउन के before. Many is used for plural countable noun. तो यहाँ पे प्लूरल काउंटेबल नाउन तो कुछ है नहीं क्योंकि यहाँ पे वाटर है जो कि सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन है। अब सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन में या तो सम आएगा या एनी आएगा। अब इसमें से भी हम देखते हैं कि राइट आंसर क्या होगा। राइट आंसर होगा हमारा होगा एनी। जी स्टूडेंट्स, राइट आंसर एनी होगा, सम नहीं आएगा बिकॉज सेंटेंस आपका निगेटिव है, नॉट यहाँ पे दिया हुआ है। There is not any water in the pool. तो जब सेंटेंस आपका निगेटिव होता है तो निगेटिव सेंटेंस में आपको एनी का यूज़ करना होता है, अफर्मेटिव सेंटेंस में हम सम का यूज़ करते हैं। तो राइट आंसर हमारा एनी होगा। इस चीज़ को नोट कर लीजिएगा, नोट करते जाइएगा, नेगेटिव सेंटेंस में एनी का यूज़ किया जाता है। ओके, चलिए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि फोर्थ नंबर का है। He has blank space many plays. तो यहाँ पे देखिए ये जो प्लेज है ये प्लूरल है और प्लूरल वर्ड है। और दूसरी चीज़ देखिए यहाँ पर कि ये जो सेंटेंस है ये हमारा प्रेजेंट परफेक्ट का है। कौन सा टेंस का है ये? प्रेजेंट परफेक्ट का है। तो प्रेजेंट परफेक्ट में हैज़ का यूज़ होता है, ही हैज़। अब हमें चाहिए वी थ्री, तो वी थ्री क्या है? वी थ्री है written. He has written many plays. Write wrote written, तो राइट फर्स्ट फॉर्म है, रोट सेकंड फॉर्म है, रिटन थर्ड फॉर्म है। तो हमें वी थ्री चाहिए, वी थ्री रिटन है। तो राइट आंसर क्या होगा बच्चों? He has written many plays. तो राइट आंसर हमें रिटन का यूज़ करना है क्योंकि ये हमारा परफेक्ट का सेंटेंस था प्रेजेंट का। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा फिफ्थ नंबर का। I take your pen, permission ली जा रही है, नीड में यूज़। तो नीड और यूज़ से तो परमिशन बिल्कुल नहीं ली जाती है, मे से परमिशन ली जाती है। राइट आंसर होगा may I take your pen. अब जैसे क्लास में एंटर होते हैं तो आप बोलते हैं may I come in sir, may I come in sir. तो इसी तरह से may I take your pen, क्या मैं आपका पेन ले सकता हूँ? तो राइट आंसर आपका मे होगा क्योंकि मे का यूज़ करते हैं हम परमिशन लेने के लिए और परमिशन देने के लिए, ठीक है। पॉसिबिलिटी के लिए भी यूज़ किया जाता है। फिलहाल यहाँ पे ये जो कंडीशन अप्लाई हो रही है वो हो रही है परमिशन वाली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, we to follow the traffic rules, ought, should, must. तो यहाँ पे देखिए टू का यूज़ हो रहा है। अब शुड के साथ तो टू नहीं आता है, मस्ट के साथ भी टू नहीं आता, शुड टू मस्ट टू तो नहीं होता है, फिर आउट के साथ ज़रूर आता है। तो आउट टू इसका राइट आंसर होगा, we ought to follow the traffic rules. इसका मतलब भी निकलता है चाहिए, ठीक है, लेकिन आउट के साथ टू का यूज़ करते हैं, वी आउट टू। तो राइट आंसर हमारा आउट आएगा, ठीक है, इसको आउट भी बोलते हैं। क्वेश्चन नेक्स्ट है seven number, when I was young I blank space climb trees, can या कुड. अब सेंटेंस को जल्दी से आप इसको पहचानिए, ये हमारा सेंटेंस पास्ट में जा रहा है। व्हेन आई वॉज यंग मतलब कि था, वाज का मतलब क्या होता था, व्हेन आई वॉज यंग, जब मैं यंग था, आई कुड क्लाइंब ट्रीज, मैं ट्रीज पर चढ़ सकता था। तो राइट आंसर हमारा होगा कुड, क्योंकि सेंटेंस पास्ट है तो पास्ट की कैपेसिटी या एबिलिटी को शो करने के लिए हम कुड का यूज़ करते हैं। तो राइट आंसर हमारा कुड होगा क्योंकि सेंटेंस पास्ट में जा रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आ जाते हैं, एट नंबर का है, I haven't bought milk today, negative sentence है, हैवंट जो लिखा हुआ है ये बच्चों हैव नॉट है, हैव नॉट। इस हैव नॉट का जो कॉन्ट्रेक्शन होता है वो होता है हैवंट। क्या होता है? हैवंट। तो हैव प्लस नॉट, तो हैव नॉट को ही हम हैवंट लिखते हैं। तो ये सेंटेंस नेगेटिव है और नेगेटिव में क्या यूज़ करते हैं? एनी, जो ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया है। राइट आंसर इसका होगा any. Next question, how blank is students. Students plural countable है तो स्टूडेंट्स को काउंट किया जा सकता है, वन टू थ्री करके काउंट करके आपको बता सकते हैं स्टूडेंट्स के बारे में। राइट आंसर होगा many. How many students are present today, कितने स्टूडेंट्स आर प्रेजेंट है, तो राइट आंसर आपका मेनी होगा। How blank is sugar, sugar जो है वो सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन है और सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन के साथ हम मच का यूज़ करते हैं। किसका यूज़ करते हैं? मच। तो राइट आंसर हमारा होगा much. How much sugar do you take in a tea, ठीक है, आप चाय में कितनी शक्कर लेते हैं, तो राइट आंसर आपका होगा मच, ठीक है, सिंगुलर अनकाउंटेबल नाउन। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि इलेवन नंबर का। The earth blank space round the sun, moves या मूव। तो देखिए दी अर्थ जो कि सिंगुलर है और सिंगुलर है तो यहाँ पे हम मूव का यूज़ करेंगे, राइट आंसर एस वाला होगा। The earth moves round the sun, ठीक है, तो राइट आंसर आपका मूव्स है। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि आपका ट्वेल्व नंबर का। He always blank space on time, comes या कम। तो ऑलवेज वर्ड यूज हो रहा है यहाँ पे, राइट आंसर आपका होगा कम्स और सब्जेक्ट यहाँ पे सिंगुलर है, सिंगुलर के साथ वर्ब में S E S I S का यूज करते हैं, तो राइट आंसर आपका होगा comes. He always comes on time, मतलब कि वह हमेशा समय पर आता है, तो राइट आंसर आपका होगा कम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि थर्टी नंबर का है, blank space Ganga is a sacred river. तो गंगा जो है रिवर है, यहाँ पे खुद ही बताया जा रहा है, वैसे भी ऑलरेडी आप सभी को पता है गंगा जो कि रिवर है, तो रिवर के बिफोर हम आर्टिकल दा का यूज़ करते हैं, तो राइट आंसर आपका आएगा the. The Ganga is a sacred river, तो राइट आंसर आपका दा होगा। आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ जो कि है फोर्टी नंबर का, Arun is blank space tallest boy in the class. तो ये जो टॉलेस्ट है ये टॉल, टॉलर और टॉलेस्ट, मतलब ये सुपरलेटिव डिग्री है और सुपरलेटिव डिग्री के बिफोर आर्टिकल दा का यूज़ होता है। नोट करते जाइएगा, याद रखिएगा, सुपरलेटिव डिग्री के बिफोर आर्टिकल द यूज़ होता है। बोलते हैं ना जैसे honesty is the best policy, तो राइट आंसर यहाँ पर भी टॉल, टॉलर, टॉलेस्ट वर्ड है, तो टॉलेस्ट के बिफोर द लगाएंगे। Arun is the tallest boy in the class, Arun class में सबसे लंबा लड़का है, ठीक है। अब आते हैं फिफ्टीन की तरफ। काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके सामने आने वाले हैं, इसलिए सबसे पहले आप लाइक का बटन दबा दीजिए। वीडियो मुझे पता है कि आपको पसंद ज़रूर आएगी। अब तक जितने भी क्वेश्चन हमने सॉल्व किए हैं सब आपको समझ आ गए होंगे, आगे भी काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस आने वाले हैं, तो लाइक का बटन दबा दीजिए और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। His father is blank M L A, M L A, तो अब इसको राइट करके देखिए भाई, एम एल ए साउंड किस चीज़ का दे रहा है, ए का साउंड दे रहा है, ठीक है, ए का साउंड दे रहा है तो आर्टिकल आपका एन आएगा, राइट आंसर आपका बनेगा एन, तो यहाँ पर आपको एन फिल कर देना है, ठीक है।
सिक्सटी नंबर क्वेश्चन है आपका, ये रहा, they have been playing here morning. Morning certain time है, निश्चित समय है, तो सर्टेन टाइम के बिफोर सिंस का यूज़ करते हैं। They have been playing here since morning, मतलब वे यहाँ पर सुबह से खेल रहे हैं, तो सर्टेन टाइम के बिफोर हम सिंस का यूज़ करते हैं और अनसर्टेन टाइम के बिफोर फॉर का यूज़ करते हैं। तो राइट आंसर हमारा होगा सिंस। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं जो कि सेवेंटी नंबर का है। We have been studying in this college three years. Uncertain time है, नंबर वाली बात है, तो यहाँ पे फोर लगा दीजिए, फोर करेक्ट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका eighty number, they will go to Delhi Monday. तो मंडे जो कि नेम ऑफ डेज है, नेम ऑफ डेज के बिफोर हम यूज़ करते हैं ऑन, प्रीपोजिशन ऑन का यूज़ किया जाता है। तो रिमेंबर इट, जब भी किसी भी डेज का नेम आ रहा है, संडे, मंडे, ट्यूसडे, तो वहाँ पर आपको ऑन का यूज़ करना है। जैसे he will come on Tuesday, we don't go to school on Sunday and they will go to Delhi on Monday. तो राइट आंसर आपका ऑन आएगा, ठीक है। नाइनटीन है, we went to Kashmir April. तो अप्रैल के बिफोर इन आएगा, क्योंकि मंथ के नेम के बिफोर आपको इन का यूज़ करना होता है, ठीक है। तो राइट आंसर आपको यहाँ पे इन आएगा अप्रैल के बिफोर। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिज अंकल डाइड कैंसर। तो राइट आंसर आपका होगा ऑफ। जी हाँ, डाइट ऑफ यूज़ होता है, डाइट के साथ ऑफ का यूज़ किया जाता है और सफ़र या सफरिंग के साथ फ्रॉम का यूज़ किया जाता है, तो डाइट ऑफ आएगा, तो राइट आंसर ऑफ है। Twenty one, he is afraid. Afraid के साथ भी ऑफ का यूज़ करते हैं, तो he is afraid of dogs. Afraid के साथ ऑफ का यूज़ किया जाता है। Okay, he is afraid of dogs. तो अफ्रेड ऑफ मतलब होता है डरा हुआ होना, भयभीत होना। Twenty two, I am not going to office, I am ill. Reason बताया जा रहा है, I am not going to office because I am ill. तो राइट आंसर यहाँ पे आएगा because. I am not going to office because I am ill, क्योंकि रीज़न बताया जा रहा है ना, मैं ऑफिस नहीं जा रहा हूँ क्योंकि मैं बीमार हूँ, तो राइट आंसर आएगा because. Twenty three, you work hard you will pass. You work hard you will pass. If right answer होगा, if you work hard you will pass. यदि आप कठिन परिश्रम करते हैं आप पास हो जाएंगे, तो राइट आंसर यहाँ, यहाँ पे होगा इफ। और ये जो अनलेस है, अनलेस का नेगेटिव सेंस निकलता है, यदि नहीं इसका मतलब होता है, तो राइट आंसर पहला वाला है इफ का, ठीक है। Twenty four, I prefer coffee tea. तो राइट आंसर आपका आएगा टू आएगा, क्योंकि प्रेफर के साथ टू का यूज़ किया जाता है। I prefer coffee to tea, ठीक है। सेंटेंस में अगर प्रेफर आता है तो वहाँ पे आपको टू का यूज़ करना है, तो राइट आंसर हमारा बनेगा टू, ठीक है। इसको नोट करते जाइएगा, प्रेफर के साथ टू का यूज़ करना है। अब twenty five, the patient had died the doctor arrive. तो राइट आंसर बिफोर आएगा। The patient had died before the doctor arrive, मतलब कि डॉक्टर के आने के पहले मरीज मर चुका था, तो राइट आंसर आएगा before. Twenty six, Bhopal is larger blank space Gwalior. Compare किया जा रहा है भोपाल का ग्वालियर से, तो भोपाल जो है इज लार्जर देन ग्वालियर, तो राइट आंसर आपका आएगा देन, ठीक है। लार्ज, लार्जर, लार्जेस्ट, तो कंपेयर हो रहा है तो यहाँ पे आपको देन का यूज़ करना है। इसके बाद हम आ जाते हैं ट्वेंटी सेवन, We were making kites when father arrived, past में जा रहा है क्योंकि वर यूज होता है पास्ट में। We were making kites when father arrived, हम पतंग बना रहे थे जब फादर आए, तो राइट आंसर आपका होगा अराइव्ड। अब इसी तरह से 28 नंबर का है, don't leave this place I come back, तो राइट आंसर आएगा until. Don't leave the place, ये प्लेस को मत छोड़ना जब तक मैं वापस ना आ जाऊं, तो राइट आंसर आएगा until. 29, I buy that mobile if I had money, तो राइट आंसर क्या होगा भाई, जल्दी से आप गेस कर लीजिए। इसका आंसर आएगा आई वुड हैव, जी हाँ, I would have buy that mobile if I had money, कि अगर मेरे पास पैसा होता तो मैं मोबाइल खरीद लेता, वे मोबाइल खरीद लेता। वुड हैव राइट आंसर होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका तो थर्टी नंबर का, she go to temple every day when she lived in village, she go to temple every day when she lived in village, तो इसका भी राइट आंसर होगा, ये भी हमारा सेंटेंस पास्ट में जा रहा है तो यहाँ पे वुड का यूज़ कर रहा है क्योंकि विल की पास्ट फॉर्म होती है वुड, ठीक है, तो विल की पास्ट फॉर्म वुड होती है, तो राइट आंसर आएगा आपका would. 31, he wanted to, wanted to become आएगा, वांटेड के साथ बिकम का यूज़ करेंगे क्योंकि टू है, infinitive become, he wanted to become an engineer, तो he wanted to become, right answer आपका है become, to infinitive है। My father is a teacher, तो यहाँ पे लगा दीजिए रिटायर्ड टीचर आएगा, ठीक है, retired. Avoid, he avoids, I N G use होता है अवॉइड के साथ तो टैगिंग आ जाएगा। Avoid talking to strangers. 34, goods will not be taken back, तो राइट आंसर आएगा आपका सोल्ड, बेची हुई वस्तु को वापस नहीं लिया जाएगा, सोल्ड आएगा। 35, I heard some kids for help, तो यहाँ पे आएगा आपका shouted, I heard some kids shouted for help. 36, work hard you will fail, तो राइट आंसर आएगा वर्क हार्ड और यू विल फेल, और लगा दीजिए। 37, ही इज और लेट, तो यहाँ पे एन आएगा क्योंकि एच साइलेंट है और है यहाँ पे। Please spread butter on bread, तो यहाँ पे क्या आएगा, अ लिटिल आएगा। 39, he has given up आएगा, गिवन अप आएगा, स्मोकिंग। और लास्ट वाला है 40 नंबर का, we wear mask in crowded place, तो राइट आंसर आपका यहाँ पे होगा should, we should wear mask in crowded places, तो मतलब कि क्राउडेड प्लेस पर हमें मास्क पहनना चाहिए। तो ये मैंने आपको 40 क्वेश्चन के objective डिटेल में एक्सप्लेन करा दिए हैं, आई होप आपको समझ में आ गए होंगे और वीडियो भी आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ हेल्प मिली होगी, बहुत कुछ आपको सीखने को मिला होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि इस तरह की और भी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको टाइम पर मिल जाएंगे। तो साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। इंग्लिश की 100% तैयारी हमारे चैनल के माध्यम से आपकी कराई जाएगी। आप किसी भी क्लास के स्टूडेंट्स हो, 9th से लेकर 12th तक हर क्लास के स्टूडेंट्स की तैयारी हमारे चैनल के ज़रिए से कराई जाएगी। तो देखते रहिए, सीखते रहिए। Thanks for watching.